दोस्तों आइए इस video में हम देखते हैं कि हम अपने whatsapp में सिर्फ single tick कैसे शो करेंगे। जैसे कोई भी हमें मैसेज करता है तो उसे सिर्फ single tick शो होगा, तो कैसे हम उनको सिर्फ single tick शो करेंगे और हम अपना नेट भी यूज करेंगे, ठीक है। उसके बाद भी वो हमें मैसेज करेंगे तो सिर्फ उन्हें single tick जाएगा। तो इसके लिए सबसे पहले हम अपने मोबाइल के सेटिंग में चलेंगे। तो यहाँ से हम सेटिंग ओपन कर लेते हैं। सेटिंग ओपन कर लेने के बाद से हम यहाँ पर नीचे ऐप्स में आएंगे, ठीक है दोस्तों। ऐप्स में आते हैं। ऐप्स में आने के बाद से हम यहाँ पर manage apps में आएंगे। कुछ मोबाइल की सेटिंग वगैरह अलग हो सकती है, डायरेक्टली ऐप्स आता है और ऊपर सर्च बार आ जाता है। तो मैं आपको आगे बता रहा हूँ। फिलहाल ये रेडमी का फ़ोन है तो उसमें manage apps आ रहा है, ठीक है। manage apps पर क्लिक कर देंगे। और कुछ में आप डायरेक्टली ऐप्स पर क्लिक कीजिएगा तो ऐसे सर्च बार आ जाएगा। तो सर्च बार पर ही आप डायरेक्टली whatsapp सर्च कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर डायरेक्टली हम whatsapp सर्च कर लेते हैं तो देखिए ये whatsapp आ चुका है ऊपर। तो हमें क्या करना है, हमें नीचे जाना है और देखिए ये ऑप्शन आ रहा है restrict data usage, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर हम क्लिक कर देंगे restrict data usage में और देखिए वाईफाई और mobile data ये दोनों पर टिक है तो हम दोनों को अनटिक कर देंगे। यहाँ पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो दोनों अनटिक हो जाएगा। अनटिक हो जाने के बाद नीचे हम ओके पर क्लिक कर देंगे। बस यही सेटिंग करना था, इसके अलावा कुछ भी सेटिंग नहीं करना है। इसका मतलब कि हमारा जो whatsapp है वो ना mobile data यूज़ कर सकता है ना ही वाईफाई यूज कर सकता है। लेकिन हम हमारे सारे ऐप्स वगैरह सभी mobile data वाईफाई जो कुछ भी है उससे कनेक्टेड है। देखिए मैं यहाँ से फेसबुक ओपन कर रहा हूँ, देखिए फेसबुक चल रहा है और इसी तरह मैं यूट्यूब चला रहा हूँ तो यूट्यूब भी चलेगा, यूट्यूब भी ऐसे चल रहा है, देख रहे हैं आप, यूट्यूब भी ये चल रहा है। तो लेकिन whatsapp नहीं चलेगा। देखिए हम किसी को मैसेज करके दिखा रहे हैं तो आप जानते हैं अगर हमारे पास डाटा वगैरह नहीं यूज़ होता है तो क्या होता है, हम किसी को मैसेज नहीं कर पाते हैं। देखिए यहाँ पर लेट से हमने सैफ़ी वीवो को सेलेक्ट कर लिया और ये डाटा ही यूज़ नहीं कर पा रहा है। देखिए हमने हाई लिख दिया तो यहाँ पर देखिए एक single tick भी नहीं आएगा। तो अगर उधर से जो मैसेज आएगा उन्हें single tick दिखेगा, सिर्फ single tick दिखेगा, ठीक है। बस डबल टिक नहीं दिखेगा और डबल ब्लू टिक तो बिल्कुल ही नहीं दिखेगा। तो सिर्फ single tick दिखेगा और बहुत ही छोटा सेटिंग करना है, किसी भी मोबाइल में आप कर सकते हैं। बस एक ही सेटिंग करना है, बस आपको mobile data और वाईफाई डेटा को दोनों को डिसेबल कर देना है। single tick आएगा जो भी आपको मैसेज करेगा whatsapp पे। I hope कि वीडियो को पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए गुड बाय।